Hello students, we are discussing in this session exercise 5.1 question number 31, 31, 32, 33, 34, four questions हैं। ये अभी तक जितने भी हमने फंक्शन लिए थे और उनको कंटिन्यूअस प्रूव किया था उससे थोड़े से डिफरेंट हैं, उनसे अलग हैं। अलग क्यों है? यहाँ पर f x equal to cos x square composite function है। कंपोजिट फंक्शन हिंदी में इसको बोलते हैं दो फलनों का संयोजन। अब हम करेंगे क्या, इनको कॉन्टिन्यूअस प्रूव कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इस एफ एक्स को दो कंपो दो फंक्शन का कंपोजिट फंक्शन कैसे लिख सकते हैं और वो दो फंक्शन हैं कौन-कौन से। तो देखो, लेट जी एक्स सपोज किया, इधर से स्टार्ट कर दिया करो, कॉस माने cos theta means cos x, and h x, एक फंक्शन और ले लेते हैं एच एक्स, ये ले लिया मैंने एक्स स्क्वायर। ओके, यहीं से पता चल जाता है, पहला फंक्शन जी एक्स, दूसरा फंक्शन एक्स स्क्वायर। इसके बाद देखते हैं कि ये G O H composite function eleventh class में काफ़ी सॉल्व किए हैं आप लोगों ने, तो जी और इसको एच एक्स लिख दिया जाता है, इसको रीड किया जाता है जी ऑन एच, तो जी ऑन एच को जी एच एक्स लिख दिया जाता है और जी और एच एक्स की वैल्यू है एक्स स्क्वायर। इसको थोड़ी देर के लिए जेड सपोज कर लो, जेड हमने लिया है एक्स स्क्वायर, तो जी जेड कितना लिखा जाएगा, यहाँ से कॉस जेड लिखा जाएगा और जेड की वैल्यू रिप्लेस कर देंगे तो ये बन गया कॉस एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से it is clear that G O H किसकी इक्वल है, एफ एक्स के। इसको इक्वेशन वन दे देते हैं। अब क्या करेंगे, फाइनली इसको हम इस f x equal to cos x square को कॉन्टिन्यूअस प्रूव करना है। उससे पहले हम जी एक्स कॉस एक्स और एच एक्स एक्स स्क्वायर इसको कॉन्टिन्यूअस प्रूव करना पड़ेगा। तो देखो आप लोग वैसे कर चुके हैं, लेकिन बता देते हैं कि कॉस एक्स को कॉन्टिन्यूअस कैसे प्रूव करें। Limit, right hand limit, limit x tends to किसी भी रियल नंबर पर, अब यहाँ कोई वैल्यू तो दी नहीं है तो x कोई भी रियल नंबर हो सकता है, तो x tends to k suppose कर लो या c ले लेते हैं, c plus जी एक्स।
तो ये आ जाएगा limit x tends to c plus means g x है कॉस एक्स, तो ये आ जाएगा limit h tends to zero cos c plus h, तो ये हो गया कॉस सी। और इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट ये थी इसकी क्या, राइट हैंड लिमिट। अब इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट, तो limit x tends to c minus g x, limit h tends to zero direct लिख देते हैं कॉस सी माइनस एच, तो ये भी एच की जगह जीरो रख देंगे तो ये कॉस सी आ जाएगा, ठीक है। तो therefore g x is continuous, okay, क्योंकि जी सी की वैल्यू भी कॉस सी आएगी, ओके। तो g x is continuous function. अब उसके बाद हमें एच एक्स को भी इसी तरह से कंटिन्यूअस प्रूव करना है। Now limit x tends to c plus h x, तो limit x tends to c plus h x है एक्स स्क्वायर, तो ये आ जाएगा limit h tends to zero c plus h का होल स्क्वायर, एच की जगह जीरो पुट कर देंगे तो ये फाइनली सी स्क्वायर आ जाएगा। इस तरह से हम ये शो कर देंगे कि limit x tends to c plus f x, limit x tends to c minus f x और फंक्शन की value x equal to c पर तीनों इक्वल हो जाएंगी। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि हमारा g x and h x is continuous, then ये एफ एक्स किसके इक्वल है, composite function of g x का, तो जी ओ एच, तो therefore f x is, f x is also continuous. बस इतना प्रूव करना है, तीनों सवालों में ऐसा ही करना है हमको। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये कंपोजिट फंक्शन कौन-कौन से दो फंक्शन का कंपोजिट की करके बना हुआ है, ठीक है, मतलब हिंदी में इसको बोलते हैं दो फलनों का संयोजन। ओके, नंबर 32 बिल्कुल 31 वाले की तरह ही करना है, ये भी कंपोजिट फंक्शन है। कौन-कौन से फंक्शन का कंपोजिट है तो मैं यहाँ लिख देता हूँ। जी एक्स आप सबसे पहले स्टार्टिंग मोड से हो रही है तो मोड फंक्शन ले लेंगे और h x cos x function. Okay, अब हम देखते हैं कि जी ओ एच किसकी इक्वल आता है, तो जी एच एक्स कितना है, कॉस एक्स, और कॉस एक्स को जी जेड लिया तो जी जेड कितना हो जाएगा, मोड जेड, ठीक है। अब जेड की वैल्यू रिप्लेस कर दो तो ये आ गया कॉस एक्स, हमने पुट कर दिया जेड इक्वल टू कितना, कॉस एक्स। तो आप लोग देख रहे हो कि जी ओ एच माने जी ऑन एच कितने के इक्वल आ सक आ, आ चुका है, एफ एक्स के, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, अगर हम ये शो कर सकें कि जी एक्स मॉडुलस फंक्शन कंटिन्यूस होगा, H x function cosine function है ये भी कंटिन्यूस होगा, तो हम कह सकते हैं कि हमारा एफ एक्स जो कंपोजिट फंक्शन है जी एक्स और एच एक्स का, इट इज़ ऑल्सो कंटिन्यूस। तो कई सवाल हम कर चुके हैं कि मॉडुलस फंक्शन को हमने कंटिन्यूस कैसे प्रूव किया था, कॉस एक्स फंक्शन को कंटिन्यूस कैसे प्रूव किया था। अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो आप लोग इसको भी कंटिन्यूस प्रूव करना है, इसको भी कंटिन्यूस प्रूव करना है। फिर क्वेश्चन नंबर 31 की तरह लिख देना इट, हाँ, जी ओ एच इक्वल है एफ एक्स के, देयरफॉर एफ एक्स माने composite function is always continuous if g x and h x continuous. Question number 33, f x equal to sine mod x is continuous function. ये वाला क्वेश्चन भी, सवाल भी आपको उसी तरह से प्रूव करना है जिस तरह से क्वेश्चन नंबर 31 किया था। 31 करने के लिए हम ये देखेंगे कि f x equal to sine mod x किस कौन कौन से फंक्शन का कंपोजिट फंक्शन है। कंपोजिट फंक्शन हम लेट ये सपोज कर लेते हैं, जी एक्स यूज कर लेते हैं हम, स्टार्टिंग में क्या है sine x and h x suppose कर लेते हैं मोड एक्स फंक्शन। ओके, अब देखते हैं कि ये जी ओ एच जी एच एक्स कंपोजिट फंक्शन देखते हैं कि कंपोजिट फंक्शन की वैल्यू क्या है इसकी। तो जी एच एक्स है किसके इक्वल, मोड एक्स के इक्वल, जी जेड। अब जी जेड कितना आ जाएगा, हमने जेड कितना लिया है यहाँ, जेड इक्वल टू लिया है मोड एक्स। ओके, तो जी जेड बन जाएगा साइन जेड, और साइन जेड की वैल्यू रिप्लेस कर दें तो sine mod z, sorry sine mod x, ये जी ओ एच। और हम यहाँ देख रहे हैं कि हमारा कंपोजिट फंक्शन जी ओ एच किसके इक्वल आ चुका है, एफ एक्स के इक्वल, जी ओ एच। ओके, अब उसके बाद आपको क्या करना है, नाउ जी एक्स साइन एक्स, इसको कंटिन्यूअस प्रूव करना है, continuous for all x belongs to real number. तो साइन एक्स को आप कंटिन्यूअस प्रूव कर सकते हैं, right hand limit, left hand limit और फंक्शन की वैल्यू तीनों निकाल के शो कर देना रियल नंबर पर। And h x mod function है तो मोड फंक्शन को ऐसे लिख दिया जाता है, एक्स पॉजिटिव एक्स कब लिया जाएगा जब x is greater than equal to zero होगा, निगेटिव एक्स कब लिया जाएगा जब x is less than zero होगा। तो हम इसको भी कंटिन्यूअस प्रूव कर देंगे, continuous for all x belongs to real number. जब हमारा जी एक्स और एच एक्स कंटिन्यूअस होगा तो हम कह सकते हैं कि इसका कंपोजिट फंक्शन जी ओ एच किसकी इक्वल है, f x, it is also continuous function. तो लास्ट में लिख देंगे since g x and h x are continuous function, therefore fx is composite function of GOH is also continuous function for all x belongs to real number. Question number 34 इस exercise 5.1 का लास्ट क्वेश्चन है और ये भी दो फंक्शनों का सब्ट्रैक्शन है। तो हम देखते हैं इसमें now let g x mod x function लिया, ठीक है, और mod function positive x, positive x लिया जाएगा if x is greater than equal to zero, negative x में लेंगे हम जब x is less than zero. तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि g x is continuous function for all x belongs to real number, ठीक है। इसी तरह से नाउ एच एक्स सपोज कर लेते हैं हम mod x plus one function, ये सेकंड वाला फंक्शन, ठीक है, इसको भी आप इस तरह से रिप्रेजेंट कर दो। हम्म, हम्म। ये पॉजिटिव एक्स प्लस वन क्या लिया जाएगा if x is greater than equal to minus one. X की वैल्यू अगर हम माइनस वन से इक्वल लेंगे या माइनस वन से ग्रेटर लेंगे तो एक्स प्लस वन ग्रेटर देगा, और माइनस एक्स प्लस वन लेंगे if x is less than equal to minus one, क्योंकि x की वैल्यू अगर मैं माइनस वन से लेस लूँ माइनस टू देगा, तो minus two plus one minus minus one minus minus क्या हो जाएगा प्लस वन, क्योंकि मॉडुलस फंक्शन का जो रिजल्ट है वो ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है। तो उसके बाद इसकी भी Continuity जैसे चेक करते हैं उस तरह से सो अगर डिटेल करना है तो right hand limit, left hand limit, function की वैल्यू तीनों अलग अलग निकाल देना। जितने नंबर का क्वेश्चन आए वो अब आपके विवेक पर डिपेंड करता है। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो आप इसको भी कंटिन्यूस प्रूव करना, इसको भी कंटिन्यूस प्रूव करना। मैं यहाँ डायरेक्ट लिख देता हूँ कि h x is continuous function for all x belongs to real number, ठीक है। तो हम कह सकते हैं नाउ हमारा जो फंक्शन है एफ एक्स वो h x minus g x के इक्वल है। तो यहाँ चाहे माइनस का साइन हो चाहे प्लस का साइन हो, अगर एच एक्स और जी एक्स दोनों कंटिन्यूस हैं तो f x must be continuous. तो लिख देंगे therefore f x is also continuous function for all, जो फॉर ऑल का साइन होता है, ठीक है, जो उल्टा ए जो बनाते हैं for all x belongs to real number, या तो ये साइन लिख दो या वर्ड में लिख दो for all x belongs to real number. ये exercise 5.1 आपकी फिनिश होती है। थैंक यू, नेक्स्ट एक्सरसाइज में फिर मिलेंगे। ओके।